क्रिप्टो मार्केट के अंदर यहाँ पर किसी भी कॉइन या टोकन की प्रेडिक्शन यहाँ पर होल्डर्स के लिए और ट्रेडर्स के लिए कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आज की इस वीडियो में बात करेंगे Daisy Token के बारे में, जो कि डेजी लॉन्च पैड का टोकन है। काफ़ी समय पहले इस टोकन को मार्केट में लाया गया था। इसकी जो लिस्टिंग प्राइस थी वो फाइव डॉलर के आसपास थी। ऑल टाइम हाई कहीं ना कहीं नौ डॉलर के आसपास इसने किया, लेकिन यहाँ पर समय के साथ साथ इससे फंड्स जो है आउट हो गए, सेल होना शुरू हो गए कॉइन्स, और उसके बाद जो है यहाँ पर Daisy Token ने कभी रिकवरी नहीं ली। क्या Daisy Token इस बुल रन में रिकवरी कर पाएगा या फिर नहीं, सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। यहाँ पर करंटली यहाँ पर 900% का पंप क्यों आया है, बात करेंगे वीडियो के, के अंदर। दोस्तों यहाँ पर आ, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी के लिए डिस्क्लेमर, इस वीडियो के जरिए मैं कोई भी आप तक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी या फिर इलीगल एक्टिविटी नहीं प्रमोट कर रहा हूँ। इस वीडियो को मैं आप सभी के एजुकेशन के लिए यहाँ पर बना रहा हूँ। दोस्तों जो करंट प्राइस Daisy Token का है वो 45 सेंट के आसपास है। 900% का पंप इसमें क्यों दिखाया जा रहा है? कोई भी यहाँ पर कैप होता है, जैसे कि यहाँ पर coin market cap, coin gecko, जो यहाँ पर हम सभी कॉइन्स की जो है इंफॉर्मेशन रखता है। ऐसे में यहाँ पर ये प्रोजेक्ट की तरफ से डेटा जो है यहाँ पर लेते हैं, जिससे जो है ये दिखाते हैं कि कॉइन के अंदर कितना पैसा है, कॉइन कितना वॉल्यूम यहाँ वॉल्यूम यहाँ पर 24 ऑफ आवर्स के अंदर अभी ले रहा है। ऐसे में यहाँ पर मार्केट कैप यहाँ पर गेन हुई है, ना कि कॉइन का प्राइस यहाँ पर गेन हुआ है। अब यहाँ पर इस कॉइन के ऊपर कि मार्केट कैप के पीछे कितनी सच्चाई है, ये सिर्फ डेजी और आ, यहाँ पर कॉइन मार्केट कैप जानता है। दोस्तों यहाँ पर कॉइन मार्केट कैप के ऊपर भी कुछ ऐसे कॉइन हैं जिनके यहाँ पर आए दिन जो है मार्केट कैप ग्रो होते रहते हैं ऑटोमेटिकली और वापस से जो है वो डिक्रीज होते रहते हैं। 24 ऑफ आवर्स के अगर हम फंड्स की बात करें तो पंद्रह हज़ार डॉलर यहाँ पर आए हैं, जो कि कहीं ना कहीं ऑन ट्रेंड ट्रैक्ड हैं। ऐसे में यहाँ पर Daisy Token की एक बड़ी गलती जो यहाँ पर कहीं ना कहीं मार्केट में अभी होती है, लोग पूछते हैं मुझे अक्सर आके। दोस्तों यहाँ पर दो चेन्स के ऊपर अभी करंटली टोकन जो है काम कर रहा है, एथेरियम और ट्रोन चेन के अंदर, लेकिन जो प्राइस है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिफरेंस है दोनों चेन के अंदर। यहाँ पर बात की जाए डेजी टी आर एक्स के अंदर तो 44 सेंट के आसपास जो है प्राइस है, और अगर एथेरियम चेन के ऊपर बात की जाए तो 56 सेंट के आसपास जो है कहीं ना कहीं प्राइस चल रहा है। ऐसे में बात करें हम करंट जो है एथेरियम चेन के ऊपर, दोस्तों इसके प्राइस को डिफरेंस होने का जो सबसे बड़ा कारण है, एक समय तक सारी चीज़ें ठीक थी, जो ट्रोन चेन के अंदर और एथेरियम चेन के अंदर जो प्राइस था वो बिल्कुल कहीं ना कहीं यहाँ पर ठीक चलता था, लेकिन यहाँ पर मार्केट में जो डंप Daisy Token ने लिया, सो उसके बाद यहाँ पर डेजी मैनेजमेंट कुछ खास ध्यान नहीं रख रही है अपने प्रोजेक्ट के ऊपर। दोस्तों यहाँ पर डेजी ने जो है समय के अनुसार काफ़ी चीज़ें लेके आई है अपने टोकन को मार्केट में लॉक करने के लिए, वो भी मैं आपके साथ इंट्रोड्यूस करता हूँ। लेकिन अभी करंटली अगर हम देखें ई आर सी ट्वेंटी जो चेन है उसके अंदर यहाँ पर तकरीबन जो है एक लाख दस हज़ार टोकन है जो कि यहाँ पर मैक्स सप्लाई है। ट्रोन चेन की अगर बात की जाए तो वहाँ पर नंबर ऑफ क्वांटिटी के मामले में टोटल सप्लाई बहुत ज़्यादा है, जो कि यहाँ पर अभी मार्केट में सर्कुलेटिंग सप्लाई के अंदर काउंट हो रही है। बात करें हम ट्रांजैक्शंस तो यहाँ पर हो रही हैं, लेकिन यहाँ पर Daisy Token का क्यों जो है नहीं ध्यान रखा जा रहा है। दोस्तों यहाँ पर जब Daisy Token डंप हुआ था मार्केट के अंदर, तो यहाँ पर डेजी मैनेजमेंट ने काफ़ी कोशिश की अपने टोकन को यहाँ पर बचाने के लिए। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं कि फोर डॉलर के बाद डेजी ने रिकवरी भी ली थी यहाँ पर फाइव पॉइंट फोर डॉलर के आसपास, लेकिन यहाँ पर मार्केट की बीआरएस मोड यहाँ पर Daisy Token को स्टेबल नहीं कर सकती थी, जबकि यहाँ पर Daisy Token का कोई यूज़ केस नहीं था। जबकि हम यहाँ पर बात करें Daisy Token की जो प्रीसेल ऑफरिंग हुई थी वो यहाँ पर ट्रोन चेन के ऊपर हुई थी। तकरीबन तेरह हज़ार एड्रेसेस में ये टोकन अभी भी होल्ड है, जिसके अंदर यहाँ पर यूजर्स के वेस्टिंग से टोकन अनलॉक होना शुरू हो गए थे, जहाँ पर Daisy Token को सेल करना शुरू कर दिया था लोगों ने और यहाँ पर फंड्स जो है आउट होने शुरू हो गए थे समय के अनुसार। लेकिन वो फंड्स यहाँ पर फिर नहीं आए, तो उसके बाद से यहाँ पर Daisy Token की रिकवरी नहीं हो पाई। अब बात करते हैं क्या अब जो है Daisy Token की रिकवरी हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी। दोस्तों यहाँ पर करंटली Daisy Token की जो सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा बीआरएस चली गई है, यानी कि जब ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंट के आसपास हमने इस टोकन को प्री लॉन्चिंग के अंदर खरीदा था। यहाँ पर डेजी की अगर बात कर लेते हैं उससे पहले, तो दोस्तों यहाँ पर डेजी ने करंटली जो प्रॉफिट्स फोरेक्स एआई की मदद से जनरेट करके मार्केट में दिए हैं वो कहीं ना कहीं बहुत ज़बरदस्त हैं। पिछले नौ महीने के अंदर तकरीबन 600 परसेंट का पंप डेजी ने फोरेक्स एआई की मदद से अपने इंडिविजुअल इन्वेस्टर को यहाँ पर जो है प्रॉफिट्स लौटाए हैं, जो कि कहीं ना कहीं मार्केट में उनकी पोजीशन को बहुत ज़्यादा विश्वसनीय यहाँ पर बनाता है। दोस्तों डेजी के पास यहाँ पर बहुत सारे यूज़ बेनिफिट्स हैं जो कि मार्केट के अकॉर्डिंगली, जैसे यहाँ पर Daisy Forex से पैसा जनरेट कर रहा है, डेजी क्रिप्टो से पैसा जनरेट कर रहा है, जो कि अपने कॉइन को वो मार्केट में स्टेबल करा सकते हैं। लेकिन उसके बाद जब तक इन्वेस्टर्स के हाथ में Daisy Token है तब तक जो है इन्वेस्टर्स लगातार जो है इस टोकन को बेचना शुरू करेंगे। मार्केट में जो उनकी प्रीसेल यहाँ पर रखी गई थी उसके बाद यहाँ पर टोकन्स जो है सेल होना शुरू हो गए हैं और यहाँ पर करंटली भी यहाँ पर होल्डर्स तैयार हैं टोकन को सेल करने के लिए। लेकिन यहाँ पर डेजी ने और भी यहाँ पर तरीके आजमाए, जहाँ पर वो लिक्विड माइनिंग को सेटअप कर रहे हैं दुबई के अंदर, जहाँ पर उन्होंने लाइसेंस ले लिया है दुबई गवर्नमेंट से। सो यहाँ पर उसके अंदर जो है हमें आ, पर एक परसेंटेज दी जा रही है अगर हम अपने टोकन्स को लॉक करते हैं, एक प्रॉफिट हमें जो है वहाँ से भी जनरेट होके मिलेगा। जितने भी यहाँ पर होल्डर्स ने अपने टोकन्स को वहाँ पर स्टेक किया है। सो ये कहीं ना कहीं जो है एक गुड न्यूज़ है लोग टोकन के लिए, जहाँ पर होल्डर जो इंतज़ार कर रहे हैं कि टोकन का प्राइस बढ़ेगा। सो कहीं ना कहीं जो लॉक्ड टोकन है वो हमें जो है यहाँ पर मार्केट के अंदर अथॉरिटी नहीं देते हैं यूज़र्स को टोकन को सेल आउट करने के लिए। जितने कम लोग यहाँ पर होंगे टोकन को सेल करने के लिए, उतना ही आसान होगा डेजी लॉन्च पैड को यहाँ पर ग्रो करने के लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर आखिरी और मुद्दे की बात के ऊपर। दोस्तों यहाँ पर करंटली जो डेजी का प्राइस है उसके हिसाब से यहाँ पर Daisy Token को स्टेबल करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। डेजी ऐसा पोटेंशियल रखता है कि वो अपने कॉइन को यहाँ पर स्टेबल कर सकते हैं, लेकिन जब तक यहाँ पर किसी भी कॉइन का यहाँ पर यूज़ केस नहीं है तब तक वो मार्केट के साथ साथ यहाँ पर सर्वाइव नहीं कर पाएगा। ऐसे में यहाँ पर डेजी एक एआई प्रोजेक्ट है जहाँ पर एआई का भी बहुत ज़बरदस्त ट्रेंड अभी मार्केट में ऑनगोइंग है और इस ट्रेंड में यहाँ पर इस बुल रन के अंदर बहुत ज़्यादा जो है टोकन्स एआई प्रोजेक्ट के टोकन्स यहाँ पर ग्रो करने वाले हैं। So one of the famous token यहाँ पर हो सकता है डेजी अगर अपने प्रोजेक्ट की तरफ यहाँ पर ध्यान करता है। ऐसे में यहाँ पर ये सभी अपडेट्स Daisy Token से रिलेटेड, उम्मीद है ये अपडेट्स यहाँ पर आप सभी को अच्छी लगी होंगी। बाकी जो है वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। जितने भी लोग मेरे Telegram Channel के ऊपर नहीं है वहाँ भी आ जाइए ताकि जो मैं आपको रेगुलरली अपडेटेड रखूँ क्रिप्टो करेंसी से। सो यहाँ पर मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो के साथ।